हेलो एस्पिरेंट्स, कैसे हैं आप लोग? जब भी हम यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं, हमारे दिमाग में अक्सर ये सवाल आता है कि कौन सा ऑप्शनल सेलेक्ट करें, कहीं हम जो ऑप्शनल सेलेक्ट करें उससे हमारे मार्क्स कम ना हो जाएं, कहीं कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। तो इस जवाब को अगर हमें हल करना है तो हमें जरूरी है समझना यूपीएससी ऑप्शनल सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस क्या है। अब अक्सर सवाल आता है ये दिमाग में कि ऑप्शनल में क्या है, तो एस्पिरेंट्स, ऑप्शनल में छुपा है आपके यूपीएससी एग्जाम का रिजल्ट। आप क्वालिफाई होंगे या नहीं, आपका रैंक अच्छा आएगा या नहीं, आपका होम कैडर मिलेगा आपको या नहीं, ये सब में ऑप्शनल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। कैसे? आपके ओवरऑल मार्क्स को एक नेक्स्ट लेवल में लेके जाने के लिए यूपीएससी ऑप्शनल का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। एस्पिरेंट्स, यूपीएससी के हिस्ट्री में पीडब्ल्यू OnlyIAS लेकर आया है इंडिया का सबसे अफोर्डेबल यूपीएससी ऑप्शनल सब्जेक्ट्स। ये सारी ऑफरिंग्स हैं आपके सामने जो हम लेकर आए हैं और आपकी लाइव क्लासेस स्टार्ट होंगी 25 जुलाई 2023 से और इसका प्राइस होगा केवल आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, eight thousand nine hundred and ninety nine rupees only, सबसे अफोर्डेबल पूरे भारत में। कहीं हम ऑप्शनल सेलेक्ट करने में कोई गलती तो नहीं कर रहे? तो ये हमारी ड्यूटी भी होती है कि अगर हम आपको ऑफरिंग्स दे रहे हैं तो हम आपको ये भी गाइड करें कि आप करेक्ट ऑप्शनल को सेलेक्ट करें। तो आपके सामने मैं कुछ क्राइटेरियाज पेश करूंगा जिसके बेसिस पे आप अगर आपके कोई शॉर्टलिस्टेड ऑप्शनल्स हैं उनको इन पैरामीटर्स में टेस्ट करिए। जैसे कि आपने शॉर्टलिस्ट करा ज्योग्राफी, एंथ्रोपोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस और कोई भी जो आपको पसंद है, तो आप उन पैरामीटर्स को लगाइए उन ऑप्शनल्स पे और लॉजिकली आप एक डिसीजन में आइए कि आपको कौन सा ऑप्शनल सेलेक्ट करना है। तो let us see the parameters कि कौन से पैरामीटर्स हैं। सबसे पहला पैरामीटर आता है ग्रेजुएशन सब्जेक्ट। क्या ऑप्शनल जो आप सेलेक्ट कर रहे हैं क्या वो आपका ग्रेजुएशन सब्जेक्ट भी रहा है? अगर रहा है तो वो एक एडवांटेजियस पॉइंट होता है। क्यों? क्योंकि आपको उस ऑप्शनल को स्क्रैच से नहीं पढ़ना, आपने ऑलरेडी काफी चीजें पढ़ी होती हैं। अगर नहीं भी है तो बहुत लोग उसको कवर कर लेते हैं, वो इशू नहीं है, बट एक एडवांटेजियस पॉइंट हो जाता है अगर आपका ऑप्शनल आपका ग्रेजुएशन सब्जेक्ट है। तो एक पैरामीटर तो ये हो गया। अगर हम नेक्स्ट पैरामीटर, सेकंड पैरामीटर देखेंगे तो इंटरेस्ट। स्टूडेंट्स याद रखिए, जनरली जब हम सिविल सर्विसेज की तैयारी करते हैं तो हम 50% टाइम लगभग जीएस को देते हैं और 50% टाइम हम अपनी ऑप्शनल की तैयारी में देते हैं। तो अब सोचो आप लोग, आप एक वो सब्जेक्ट पढ़ रहे हो जिसमें आपको इंटरेस्ट ही नहीं है, तो क्या आप उसमें टाइम डिवोट कर पाएंगे, क्या आप फोकस उसको स्टडी कर पाएंगे? नहीं ना। तो इंटरेस्ट उस सब्जेक्ट में होना एक बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया होता है, ताकि आप उस सब्जेक्ट को बहुत अच्छी तरह से पढ़ें और आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस जो सिविल सर्विसेज में होती है वो बहुत इंक्रीज हो जाती है। तो ये था आपका सेकंड पैरामीटर ऑप्शनल को सेलेक्ट करने में। Next is scoring and trend. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। क्यों? अक्सर देखा गया है कि जब यूपीएससी अपने जो ऑप्शनल्स ऑफर करता है अब एग्जामिनेशन के लिए, उसमें कई ऑप्शनल्स होते हैं जो बहुत बेहतरीन परफॉर्म करते हैं ओवर द इयर्स। अगर हम एग्जाम्पल लें जैसे political science and international relations, sociology, anthropology, for that matter mathematics, physics भी हो गया, इनके जो स्कोर्स हैं बहुत हाई जाते हैं। तो प्रोबेबिलिटी क्या होती है कि सक्सेस की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। तो इस ट्रेंड को भी अपने दिमाग में रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है अगर आप रिजल्ट ओरिएंटेड एस्पिरेंट हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, scoring and trend. Next is guidance. अब एक चीज याद रखिए, हमारे स्टूडेंट्स एंड एस्पिरेंट्स में बड़ी एनर्जी होती है, बट अगर वो एनर्जी बिल्कुल सेग्रीगेटेड है, कोई काम का नहीं है वो। लेकिन एक गाइड जो होता है, एक मेंटर होता है, गुरु जो होता है, उस एनर्जी को एक करेक्ट डायरेक्शन में फोकस करता है। यानी कि अगर आपके पास एक करेक्ट गाइड है, मेंटर है, प्रोफेसर है, गुरु है जो आपको गाइड कर सके, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यानी कि उस सब्जेक्ट का कोई प्रोफेसर अच्छा अवेलेबल है या नहीं, या आपको प्रॉपर गाइडेंस मिल रही है नहीं, ये इंपॉर्टेंट होता है। दैट इज वाई गाइडेंस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है उस पर्टिकुलर ऑप्शनल को सेलेक्ट करने में। नेक्स्ट पैरामीटर जो होता है वो होता है मटीरियल। अब देखो, आप कोई ऑप्शनल सेलेक्ट करो और उसकी कोई स्पेसिफिक किताब अगर नहीं है और आपको सर्च करना पड़ रहा है, आर एन डी करनी पड़ी है कि मैं कौन सी किताब से पढ़ूं, तो आप सोचिए कितना टाइम लगेगा उसको समझने में, नोट्स बनाने में और फिर उसको तैयार करके एग्जामिनेशन में जाके आंसर करने में। तो ये भी जरूरी है कि उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का मटेरियल, बुक्स अवेलेबल हो। इसमें अगेन गाइड या जो मेंटर या आपका प्रोफेसर होता है उसका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है ताकि वो करेक्टली गाइड करे। ये था नेक्स्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर जब हम ऑप्शनल को सेलेक्ट करते हैं। नेक्स्ट आता है हेल्पिंग या help in GS and SA. अब देखो, हर ऑप्शनल की अपनी एडवांटेज हो सकती है, कुछ डिसएडवांटेज भी हो सकती है, ठीक है। बट ओवरऑल हम सोचते हैं कि अगर हम कोई ऑप्शनल सेलेक्ट करें और साथ-साथ हमारा जीएस का भी काफी पोर्शन उसी के साथ कवर हो जाए तो बहुत मदद मिलती है। जैसे काफी सारे ऑप्शनल्स हैं, लेट अस से पॉलिटिकल साइंस हो गया, सोशियोलॉजी हो गया, एंथ्रोपोलॉजी भी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, ये वो ऑप्शनल्स हैं जो जीएस में बहुत इनडायरेक्टली या डायरेक्टली बहुत मदद करते हैं, फॉर दैट मैटर एसए में भी मदद करते हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है जब आप किसी ऑप्शनल को सेलेक्ट करते हैं, राइट। एक नेक्स्ट पैरामीटर है जो जनरली मेरे से बहुत सारे एस्पिरेंट्स पूछते हैं, sir what is the role of current affairs in the optional subjects.
तो होता क्या है, जब हम जीएस के लिए प्रिपेयर करते हैं तो करंट अफेयर्स तो पढ़ते हैं, पर उनको डर लगता है कि कहीं करंट अफेयर सेंट्रिक बहुत बड़ा सवाल आ गया ऑप्शनल में, जहां पे हमें बड़े स्पेसिफिक होना पड़ता है, तो हो सकता है मार्क्स कम आ जाएं। तो हमें यह भी देखना है कि करंट अफेयर्स का उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में क्या रोल है। देखिए, कुछ सब्जेक्ट्स है जिसमें करंट अफेयर्स का काफी रोल होता है, जैसे पॉलिटिकल साइंस, इंटरनेशनल रिलेशंस। अब इंटरनेशनल रिलेशन में क्या चल रहा है उससे सवाल पूछा जाएगा। For that matter geography, geography में क्या आजकल क्लाइमेट चेंज, उससे रिलेटेड इश्यूज हैं, वो पूछा जाएगा। बहुत ज्यादा करंट अफेयर्स सवाल आते हैं। कई ऑप्शंस हैं जैसे फॉर एग्जांपल एंथ्रोपोलॉजी, हिस्ट्री या लिटरेचर, उसमें करंट अफेयर्स का रोल काफी कम हो जाता है। बट अगेन आपके ऊपर है कि आप इसको कैसे लेते हैं, पॉजिटिवली या negatively. But again role of current affairs in that particular optional becomes very very important. तो स्टूडेंट्स एक चीज याद रखिए, आप एक प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आइडियलिस्टिक होने की जरूरत नहीं है। तो जब आप अपने ऑप्शनल को सेलेक्ट करें, आपके जो भी शॉर्टलिस्टेड ऑप्शनल्स हैं उनको इन पैरामीटर्स पे जज करिए कि कितने पैरामीटर्स आपके फेवर में आ रहे हैं उस पर्टिकुलर ऑप्शनल के लिए। जो ज्यादा आ रहे होंगे उस ऑप्शनल को आप सेलेक्ट करिए, क्योंकि वो एक लॉजिकल रीजनिंग से लिया हुआ डिसीजन होगा। और याद रखिए, examination as I said is a practical game, not an idealistic thing. तो प्लीज एक करेक्ट ऑप्शनल सेलेक्ट करिए एंड ऑप्शनल सेलेक्ट करने में गलती मत करिएगा। बहुत बेहतरीन स्टूडेंट्स रहे हैं जिन्होंने तैयारी करी है सिविल सर्विस की, बट वो क्वालिफाई इस वजह से नहीं कर पाए क्योंकि उन्होंने गलत ऑप्शनल सेलेक्ट करा था। तो मैं नहीं चाहूंगा, ना ही हमारी पीडब्ल्यू OnlyIAS की टीम चाहेगी कि आप एक गलत ऑप्शनल सेलेक्ट करें और आपका सिविल सर्विसेज का रिजल्ट ऊपर नीचे हो जाए। तो ये रिक्वेस्ट है हमारी, एक करेक्ट डिसीजन मेकिंग करिए। जो हमें हमारी तरफ से आपके लिए ऑफरिंग्स हैं, आपको एक अफोर्डेबल एजुकेशन दे रही हैं। Affordable does not mean cheap, cheap नहीं होता। इसका मतलब ये है आपको कम प्राइस में दे रहे हैं, बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन दे रहे हैं, ताकि जो मिशन है पीडब्ल्यू का कि हर बच्चे को बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन मिल सके, ताकि वो उसका ड्रीम जो है वो फुलफिल कर सके, उसकी तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं। तो एक करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करिए और पीडब्ल्यू की टीम हमेशा आपके साथ रहेगी। All the best.